जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आपका army G K in Hindi and army running पर। दोस्तों, बहुत सारे चैनल पर बताया जा रहा था कि आपकी दौड़ बाद में होगी और रिटर्न एग्जाम पहले होगा। क्या दोस्तों ये होगा या नहीं, तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। वीडियो का अंत तक जरूर देखना। और दोस्तों, Army में अगर सबसे पहले रिटर्न एग्जाम होता है तो इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, किन बच्चों को फ़ायदा मिलेगा और किन को नुकसान मिलेगा, नुकसान होगा। और इसके अलावा दोस्तों टूर ऑफ ड्यूटी जो तीन साल के लिए है, इसमें दोस्तों टूर ऑफ ड्यूटी में यह है, अभी भी इसका कुछ हुआ नहीं है, अभी भी इसमें टाइम लगेगा। अभी सरकार के पास प्रस्ताव है, अभी इसमें एक दो साल, दो तीन साल कितने भी लग सकते हैं, तो अभी इसमें भी टाइम लगेगा दोस्तों। तो सबसे पहले बात कर लेते दोस्तों, क्या शारीरिक परीक्षा से पहले लिखित परीक्षा होगी Indian Army के लिए, फिजिकल से पहले रिटर्न एग्जाम होगा। तो दोस्तों आप लोगों को अपनी फिजिकल की तैयारी करनी है, क्योंकि दोस्तों अगर पहले अगर Army में रिटर्न होता है तो अभी तो नहीं होगा, क्योंकि अभी सिर्फ यही है चल रहा है, 2016 से सुनते आ रहे हैं, कभी फिर 17 में सुना, फिर 18 में सुना, 19 20 चल रहा है अभी, तो होगा तो अभी तो दोस्तों मुश्किल है 2-3 साल। फिर इसमें जैसे कि आप लोगों का फिजिकल अच्छा होता है हम लोगों का, क्योंकि ज़्यादा पढ़ते नहीं है तो उतना नहीं पढ़ते हैं, तो जो दोस्तों इसमें तो सभी बैठ जाएंगे जो चश्मे लगाए हुए हैं या फिर कुछ मतलब किसी को दिक्कत है, हाथ पैर नहीं ठीक नहीं है या फिर कुछ ज़्यादा मेडिकल, सभी लोग रिटर्न एग्जाम बैठेंगे, हज़ारों की संख्या में बैठ जाएंगे। तो जो लोग आप लोग जैसे जिनका फिजिकल अच्छा है तो उन लोगों के लिए दिक्कत हो जाएगी रिटर्न में निकलने में, तो उतनी दिक्कत नहीं होगी। तो अभी तो दोस्तों इसके लिए टाइम लगेगा। अब जो लोग बैंक की तैयारी करते हैं या एसएससी की तैयारी करते हैं तो उनके लिए तो दोस्तों कुछ भी नहीं है एग्जाम Indian Army का। तो दोस्तों अभी तो नहीं होगा ये, पर अभी बहुत टाइम लगेगा, पर आपको अभी अपना फिजिकल की तैयारी करनी है या लॉकडाउन चल रहा है या कुछ है तो अभी तो नहीं होगा दोस्तों ये। अभी सरकार के पास जाएगा, फिर उसके बाद अभी चल रहा था कि उत्तर प्रदेश में ये Army को दे रखा है कि, तो अभी नहीं होगा दोस्तों ये। जहाँ तक है आप लोगों को अपनी फिजिकल की तैयारी करनी है, क्योंकि फिर जिन लोगों का फिर फिजिकल अच्छा होता है तो फिर उतना अच्छा उनकी वो नहीं होती दोस्तों, फिर रिटर्न में उतने बहुत कम ही लोग होते हैं वो जिनका कि रिटर्न भी उतना अच्छा होता है, तो उन लोगों के लिए दिक्कत हो सकती है जिन लोगों का फिजिकल अच्छा होता है, क्योंकि Army में जो सिपाही में जाते हैं दोस्तों फिर वहाँ भी ज़्यादा पढ़ाई लिखाई का उतना वो नहीं है, तो आप लोग फिर इनमें उनको ही ज़्यादा फ़ायदा मिलना है, क्योंकि वो फिजिकल में दौड़ भी नहीं पाएंगे, क्योंकि अभी जो चीन के साथ हुआ हाथापाई तो फिर वहाँ दिमाग से थोड़ी ना लड़ाई जाए, तो वहाँ तो फिजिकल से सब कुछ फिजिकल फिट होना चाहिए ना Army के लिए। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। तो अभी तो ऐसा कुछ नहीं होगा, जैसे होगा चैनल के साथ बने रहें, आपको बता दिया जाएगा। दोस्तों जी के तो बहुत ज़्यादा Army के लिए, तो आप तैयारी कर सकते हैं। और इसके अलावा मैथ और रीजनिंग ज़्यादा टफ नहीं आता है, हल्का आप न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए और ये सब बाकी हमारे चैनल पे दिया जाता है, और आप बुक से बुक से भी पढ़ सकते हैं। और बाकी हल्की मैथ और रीजनिंग आती है तो मैथ और रीजनिंग भी आप पढ़ सकते हैं। कुछ करंट अफेयर क्वेश्चन आते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend, thank you so much.